सो फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने iPhone 6s को किस तरह से जो है रीसेट करें ताकि आपका डाटा जो है डिलीट ना हो। कई लोगों को लगता है कि iPhone 6s को जब हम मतलब रीसेट करेंगे तो मेरा डाटा चला जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है गाइस। आपको मैं बताऊंगा कि रीसेट करने से क्या होगा, कौन कौन से जो है डाटा आपका डिलीट होगा। तो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि आईफोन से रिलेटेड मैं अपने चैनल पर वीडियो लाता रहता हूँ। सो गाइस, अभी मेरे पास है ये iPhone 6s, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। और चल तो रहा हूँ वैसे मैं iOS 14.1.2 पर, जैसा कि आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ यहाँ पे मैं। और वॉलपेपर मुझे यही अच्छा लगता है जो कि इसका था, सॉरी iOS 14.2 पर मैं यूज़ कर रहा हूँ इसको। और वॉलपेपर मैंने इसमें पुराना लगा रखा है, मुझे वॉलपेपर बहुत अच्छा लगता है इस वजह से। तो अभी आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आपको जो है इसको रीसेट करना चाहिए। तो आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद गाइस आपको जनरल में जाना है, और जनरल में जाने के बाद सबसे नीचे की जो ऑप्शन आता है रीसेट का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पूछेगा कि रीसेट किस तरीके से करना है आपको। मान लीजिए आपके फ़ोन में होम स्क्रीन लेआउट प्रॉब्लम है, उसको रीसेट करना है, वो यहाँ से हो जाएगी। कीबोर्ड डिक्शनरी आपको यहाँ से रीसेट करनी है, वो हो जाएगी। रीसेट लोकेशन एंड प्राइवेसी, उनको सबको रीसेट करना है तो वो भी यहाँ से हो जाएगी। रीसेट नेटवर्क सेटिंग, आपको नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है कोई वाईफाई से रिलेटेड, कॉलिंग से रिलेटेड, कोई भी आपका सिम प्रोवाइडर यूज़ कर रहे हो, कोई नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर, उसमें कोई दिक्कत आ रही तो आप रीसेट नेटवर्क सेटिंग कर सकते हो। जब आपके फ़ोन में सब कुछ जो है प्रॉब्लम हो रही है, आपको फ़ोन पूरी तरह से डिलीट करना है, सब कुछ पूरा डाटा डिलीट करना है, तब आपको erase all content and settings करनी है। लेकिन जब मैं कहता हूँ कि अपने फ़ोन को रीसेट कीजिए, इसको तब करना होता है जब आपके फ़ोन में छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम्स आ रही होती है, हैंग कर रहा होता है या फिर ओवर हीट कर रहा होता है, नेटवर्क नहीं आ रहा होता है, छोटी छोटी जब बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं तब मैं आपको बोलता हूँ कि आप रीसेट कीजिए। उस समय में आपको करना क्या चाहिए होता है, यहाँ पे एक ऑप्शन है सबसे ऊपर रीसेट ऑल सेटिंग, यहाँ पे आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा। जो आप पासवर्ड डालते हो अपना लॉक स्क्रीन पे, वो आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड डालने के बाद ये रीसेट हो जाएगा, स्विच ऑफ होगा। स्विच ऑफ होने के बाद ये ऑन होगा। उसके बाद आपका जो डाटा डिलीट होगा वो मैं बताऊं, इसमें आपका कोई भी फोटोज वगैरह डिलीट नहीं होती है, मात्र आपकी जो सेटिंग्स होती हैं वो सब जो है रीसेट हो जाती हैं। कोई भी पासवर्ड, मतलब जो पासवर्ड होता है वो हट जाता है, जैसा कि लॉक स्क्रीन का जो पासवर्ड होता है वो हट जाएगा, आपको यहाँ पे नया पासवर्ड लगाना पड़ेगा। और जो भी पासवर्ड होते हैं कुकीज़ वगैरह में, क्रोम ब्राउज़र वगैरह में, यूट्यूब, तो वो सब पासवर्ड जो है, पासवर्ड क्या है, वो जीमेल आईडी का पासवर्ड होता है वो भी नहीं जाता है। कहीं कहीं पे बस मेन चीज़ यही है, जो पासवर्ड ये होता है होम स्क्रीन वाला, लॉक स्क्रीन वाला, वही डिलीट होता है और कोई पासवर्ड डिलीट नहीं होते हैं। आपके messages, calling, WhatsApp, photos, videos कुछ भी डिलीट नहीं होगा आपको जो है आपके फ़ोन में। सिर्फ और सिर्फ आपका जो है गाइज वो होम स्क्रीन वाला पासवर्ड ही डिलीट होगा और उसके बाद आप नया पासवर्ड लगा सकते हो आराम से। और ये बहुत एक अच्छी बात भी है कि इसको करने से आपके फ़ोन की जितनी भी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं, चाहे नेटवर्क से रिलेटेड हो, चाहे बैटरी से रिलेटेड हो, सब कुछ जो बहुत सारी छोटी छोटी समस्याएं होती हैं इस तरीके से, वो सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी इस जो है रिसेट ऑल सेटिंग से। फिर से मैं आपको बता दूं क्या करना है। आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद गाइस आपको जाना है जनरल में। जनरल में जाने के बाद सबसे नीचे एक ऑप्शन आता है रीसेट का। रीसेट जाने के बाद रीसेट ऑल सेटिंग पे यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है, अपने आप ये हो जाएगा गाइस। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आईफोन से रिलेटेड अपने चैनल पर ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ। सो गाइस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।